हेलो फ्रेंड्स, जो आपको मेरी टेबल के ऊपर जो इंजेक्शन दिख रहे हैं Microphos Vet injection, जो कि माइक्रोलेब्स का आता है, जिसके अंदर साल्ट है Butaphosphan and Methylcobalamin. यानी इस साल्ट का जो इंजेक्शन है ये पशु में क्या काम करता है, इसकी कितनी डोज देनी चाहिए, कौन सी बीमारी के अंदर आप इस इंजेक्शन का प्रयोग करेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये जो माइक्रो है लेब्स, इसका नया इंजेक्शन है। रही बात किस तरह के रोगों के अंदर आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, वीडियो को स्किप करके देखना, पूरा देखना, शॉर्ट में आपको बता दिया जाएगा। हालांकि इस चैनल पर भी जो नए जुड़े हैं तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर भी सही जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो माइक्रोफोस इंजेक्शन है, ये इंजेक्शन यदि आपके पशु में किसी भी तरह का यदि जो पाइका रोग होता है, पाइका रोग के अंतर्गत यदि पशु जिस प्रकार से खाद्य वस्तुएँ हैं, प्लास्टिक है, चमड़ा है, या खुद पशु पेशाब पीता है, तो उस स्थिति में ये इंजेक्शन लगाया जाता है। या रही बात पशुओं के शरीर में फास्फोरस की डिफिशियंसी हो जाए, जिस प्रकार से पीपीएस ब्याने के बाद में पशुओं में पेशाब के साथ खून आना, रही बात आपका पशु सुस्त हो जाना, खाना पीना नहीं करना, इंडाइजेशन से संबंधित रोग हैं, उनके अंदर भी इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है, जो इस तरह की वायल में उपलब्ध होता है। इस इंजेक्शन का उपयोग इसी तरह से यदि आपके पशु में मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है, जिस तरह से मिल्क फीवर यदि रोग हो गया है, दूध की बुखार है, कीटोसिस है, इस तरह की बीमारी में, या आपका पशु खाना इंडाइजेशन है, एनोरेक्सिया है, इस तरह की बीमारी में भी इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसी तरह से यदि आपके पशु में न्यूरो से संबंधित यदि बीमारी हो गई है तो उसमें भी इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है। जैसे यदि आपका पशु बैठ गया, खड़ा नहीं हो पाता, तो उस स्थिति में इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है। रही बात यदि आपके जो ये Phosphorus ka injection है, Butaphosphan and Methylcobalamin, इसी के साथ यदि आपका पशु कमज़ोर हो गया है, कमजोरी से उबारने के तौर पर भी इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है, वहाँ पर भी पशु के लिए अच्छा रहता है। इसी के साथ साथ जो ये माइक्रोफोस जो वेट इंजेक्शन आता है, ये यदि आपके पशु में इनफर्टिलिटी है, हीट में नहीं आ रहा है, कंसेप्शन रेट नहीं बढ़ रही है, बांझपन की शिकायत है, पशु ठहर नहीं रहा है, कंसेप्शन रेट फास्फोरस की डिफिशियंसी की वजह से, तो उस स्थिति में भी इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है, वहाँ पर भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। इसी तरह से इस इंजेक्शन का दूध देने वाले पशुओं में दूध की मात्रा को बढ़ाने के लिए भी इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है। कहने का मतलब है कि इस इंजेक्शन का प्रयोग जो मैंने कई तरह की बीमारियां बताई हैं, इन सभी में इसका प्रयोग किया जाता है। रही बात ये इंजेक्शन पशुओं के लिए बहुत ज़्यादा सेफ है। कहने का मतलब कि इंजेक्शन पशुओं में किसी भी तरह की जो बीमारियां हैं, उन बीमारी में यदि पशुओं का टेम्परेचर लो हो गया है उस स्थिति में भी लगाया जाता है, या थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ गया है तो उस स्थिति में भी इस इंजेक्शन का प्रयोग कर सकते हैं। रही बात ये इंजेक्शन यदि प्रेग्नेंट है, नॉन प्रेग्नेंट है, दूध देने वाले पशु हैं, सभी के लिए ये इंजेक्शन सेफ रहता है। रही बात इस इंजेक्शन की डोज, तो जो लार्ज एनिमल्स हैं, बड़े पशु हैं, तो इसकी डोज होती है पंद्रह एम एल से लेकर के पच्चीस एम एल तक इसका प्रयोग किया जाता है। कई बार तीस एम एल भी यदि जिन पशु में बहुत ही ज़्यादा फास्फोरस की डिफिशियंसी हो जाती है, पशु पेशाब के साथ बहुत मात्रा में खून फेंक रहा है, तो उस स्थिति में इस इंजेक्शन की डोज ज़्यादा भी दी जाती है।
इसी के साथ साथ यदि पशुओं में जिसमें मीडियम साइज के हैं दस एम एल, भेड़ बकरियों में इसे दो से सात एम एल तक इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है। रही बात इस इंजेक्शन का कोई विड्रॉल पीरियड नहीं होता है। जो ये आपके दूध देने वाले पशु हों या चाहे मीट लेने वाले पशु हों, इन सभी में आप इस इंजेक्शन का प्रयोग अपने पशु चिकित्सक के द्वारा करवा सकते हैं। कहने का मतलब है कि ये इंजेक्शन पशुओं के लिए किसी भी तरह का नुकसान नहीं करता। रही बात ये इंजेक्शन किसी भी तरह की जो बीमारियां मैंने बताई आपको, जिस प्रकार से मेटाबॉलिक बीमारियां हो गई हैं फास्फोरस की, या जिन एरियो में पशुओं को पर्याप्त मात्रा में फास्फोरस नहीं मिल पाता है तो उस स्थिति में इस इंजेक्शन का प्रयोग करवाया जाता है। देखो जितनी मैंने डिजीज़ बताई, रही बात ये इंजेक्शन आपको कहीं पर भी किसी भी क्षेत्र में माइक्रोलेब्स का है जो मिल जाता है। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक हैं, वेटरनरी असिस्टेंट हैं, उनके साथ शेयर करें, क्योंकि चैनल पर भी आपको शॉर्ट में इसी तरह की वीडियो आपको मिल जाएंगी। रही बात इस इंजेक्शन के बारे में, वेट पेट एंड केटल पर लॉन्ग में वीडियो भी बनी हुई है, वो भी आप जा करके देख सकते हैं। इसी तरह से वीडियो देखते रहें। Thanks, धन्यवाद।